पुराने बुजुर्गों के नियम जानो। गुड़ के चावल खाने से कभी खांसी और गले में खराश जैसी दिक्कत नहीं होती। नंबर दो, चिराग में नारियल का तेल डाल दिया जाए तो चिराग लंबे समय तक नहीं बुझता। नंबर तीन, कद्दू को काटकर आंखों पर लगाने से आंखों की रोशनी तेज हो जाती है। नंबर चार, चेहरे से मेकअप उतारने के लिए कच्चे दूध का इस्तेमाल करें, इससे मेकअप आसानी से उतर जाएगा और स्किन भी अच्छी रहेगी। नंबर पाँच, एक मोटी रोटी बनाकर उस पर सरसों का तेल व हल्दी लगाकर मोच पर बांधने से लाभ मिलता है। नंबर छह, रिसर्च में पाया गया है कि भुना हुआ लहसुन आपके लिए शिलाजीत का काम करता है। इसमें एलिसिन होता है जिससे आप शारीरिक कमजोरी से बच सकते हैं। नंबर सात, जिनके बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं उन्हें अरंडी के तेल में थोड़ा मेथी दाने का पाउडर मिलाकर बालों की जड़ों में लगाना चाहिए, इससे बाल मजबूत और काले होंगे। नंबर आठ, डार्क चॉकलेट खाने से गले की खराश खत्म हो जाती है। नंबर नौ, हल्दी भूनकर उसके ऊपर शहद लगाकर चाटने से जुकाम खत्म हो जाता है। नंबर दस, बुखार कम ना हो रहा हो तो उबले हुए चावल का पानी पिए। नंबर ग्यारह, चेहरे पर दाने निकलते हो तो चेहरे को गीला करके फिटकरी को हल्के हाथों से पूरे चेहरे पर दस मिनट तक रगड़ें, दाने बहुत जल्दी खत्म हो जाएंगे। नंबर ग्यारह, सर पर गर्म घी की मालिश करने से याददाश्त तेज हो जाती है। नंबर बारह, अंगूर का जूस पीने से लिकोरिया की बीमारी जड़ से खत्म हो जाएगी। नंबर तेरह, नाखूनों पर नारियल के तेल की मालिश करने से रोशनी तेज हो जाती है। नंबर चौदह, अगर किसी का कोई हिस्सा जल जाए तो उस पर बर्फ के टुकड़े से मालिश करने से जलन खत्म हो जाएगी। नंबर पंद्रह, जामुन का इस्तेमाल दांतों में होने वाली खराबी और मुंह से आने वाली बदबू खत्म करता है। नंबर सोलह, छालों पर हरे धनिया का रस लगाने से छाले दूर हो जाते हैं। नंबर सत्रह, सुबह उठकर गुनगुने पानी में नमक डालकर गरारे करने से सीना साफ हो जाता है। नंबर अठारह, पालक का ज्यादा इस्तेमाल करने से बीमारियों से बचा जा सकता है। नंबर उन्नीस, अगर सर्दी कम ना हो रही हो तो अदरक की भाप लेने से सर्दी से राहत मिलती है। नंबर बीस, अगर शरीर में दर्द हो तो गर्म पानी से नहाएं, ये एक बेहतरीन इलाज है।